पिछले क्लास में हमने पढ़ा वर्ड आर्ट, ड्रा कैप आदि ऑप्शनों को मैंने पढ़ाया आपको। अब हम अगले क्लास में पढ़ेंगे सिग्नेचर लाइन, यानी कि सिग्नेचर लाइन आखिरकार आपके वर्ड में या आपके वर्क में क्या प्रभाव डालती है, उसको हम सीखेंगे कि आखिर सिग्नेचर लाइन किस तरह से लगती है, है ना, या किस हिसाब से सिग्नेचर लाइनों का प्रयोग करते हैं। कह रहा आपसे insert a signature line that specified invisible most of signs. कह रहा आपसे इनविजिबल, इनविजिबल का मतलब अदृश्य, एक सिग्नेचर लाइन दिखाई देती है या एक आपको सिग्नेचर लाइन होगी। Inserting a digital signature requirement, जहां पर आपके डिजिटल सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट होती है, that obtain to digital ID such as one from the certified Microsoft partner आदि से आप चाहेंगे तो सिग्नेचर लाइन का क्रमशः आप यूज करेंगे या कर्सर पोजीशन पर सिग्नेचर की लाइनों को यूज करेंगे। समझें आप, प्रैक्टिकल सीट में समझें कि सिग्नेचर लाइन किस तरह से आप यूज करेंगे। सबसे पहली प्राथमिकता है कि आप इसमें कुछ लिखे रहें, इसके बाद ही आप इसका यूज करें। इसमें मान लीजिए कि कुछ ये शब्द लिखे गए हैं या इससे संबंधित कुछ चीज़ें लिख कर रखी गई हैं। आप अपने कर्सर पोजीशन पर आप इसमें सिग्नेचर लाइन लगाएं, ठीक है, या आप इस पर हम सिग्नेचर लाइनों को दे सकते हैं। देखिए, हम इंसर्ट टैब पढ़ रहे थे, इंसर्ट में आएंगे और इसमें आपका सिग्नेचर लाइन का यूज करेंगे। देखिए, सिग्नेचर लाइन को क्लिक करें, इसके बाद आप सिग्नेचर लाइन के लिए ओके करें, यानी कि आप अपडेट करें। अब इसमें लिखा रहेगा आपसे सजेस्टेड सिग्नेचर, सिग्नेचरर, मतलब आप जो सिग्नेचरर हो या जो सिग्नेचर करने वाला हो उसके सजेशन आप उसको दें। जैसे कि सिग्नेचर में हम किसी का नाम टाइप कर दें और यहाँ पर उसके बारे में लिख दें क्या चीज़ है वो।
उसकी ईमेल आईडी लिखें, जो भी ईमेल आईडी होगी उसको लिख दें, ये नहीं कि उसी के नाम से ईमेल आईडी हो। आप ओके कर दें। जब आप देखें हैं तो आपके सामने इस तरह से आपके सामने आ गई सिग्नेचर लाइनें आपके सामने इंसर्टेड हो गई। अमित आ गए, अमित कौन है? अमित डायरेक्टर है, ठीक है। जो चीज़ें था वो चीज़ें आपको यहाँ पर दिखाने लगा होगा या उस तरह की चीज़ें आपके सामने शो किए जा रहे हैं। समझ में आ गया? तो इस हिसाब से आप इनका क्रमशः यूजिंग करेंगे या क्रमशः आप इसका प्रयोग कर सकेंगे, ठीक है डियर। ये आपकी सिग्नेचर लाइन थी। अगली हेडिंग आप देखेंगे या अगला देखेंगे, आप अपने कर्सर पोजीशन पर या आप अपने ज़रूरत के हिसाब से सिस्टम की Date and Time को ला सकते हैं। It is insert the current system date and time in current active document. जो भी आपके एक्टिव डॉक्यूमेंट होंगे उस एक्टिव डॉक्यूमेंट में सिस्टम की Date and Time को अपने कर्सर पोजीशन पर इंसर्ट कर सकते हैं। यह जो आपका ऑप्शन पड़ रहा है, इस ऑप्शन को मैं वर्ड पैड में पढ़ा रखा हूँ। वर्ड पैड जब मैं पढ़ाया था तो मैं इस ऑप्शन को पढ़ा रखा हूँ, ठीक है। वही चीज़ें यहाँ पर भी आपको मिलने वाली हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ इसमें है, अलग अलग फॉर्मेटेड, थोड़ा वर्ड पैड से थोड़ा सा विशेष है। वर्ड पैड से विशेष का मतलब इसमें थोड़ा सा आप देखेंगे इसमें फॉर्मेट ज़्यादा है। ये जो फॉर्मेट की स्टाइल है M M D D Y Y D D M M Y Y Y D D M M M, ये तमाम फॉर्मेटेड हैं। ए एम पी एम में अंतर है, तमाम चीज़ें, यही थोड़ा सा अंतर दिखते हैं। उसमें थोड़ा सा कम था, इसमें ज़्यादा है। देखते हैं प्रैक्टिकल सीट में समझ लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पर कोई डाटा लिखा हुआ है, हमें यहाँ पर सिस्टम की Date and Time चाहिए तो हम इंसर्ट में आएंगे और इसमें सिस्टम की Date and Time लाएंगे। जैसे कि आज इसमें दिया है एक अप्रैल 2024, तो हम सेलेक्ट करके ओके कर देंगे। देखिए आप यहाँ नज़र रखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर सिस्टम की Date and Time जो सिस्टम में रहेगा वही आएगा।
एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान दें, इसमें सिस्टम की ही Date and Time आएगी। अगर इस ऑप्शन का प्रयोग करेंगे, शायद आपके सिस्टम की Date and Time अधिक हो या कम हो तो आप इसका प्रयोग नहीं कर सकते। या हो सकता है कि दो अप्रैल हो, पाँच अप्रैल हो और आपका करेंटली डेट तो एक ही अप्रैल है, तो जो सिस्टम में रहेगा वही आएगा। ठीक है, तो इसको ज़रूर केयर करके करिएगा। ठीक है, और भी दूसरा फॉर्मेट भी है, इसमें मंथ पहले है वो भी अल्फ़ाबेटिकली है, दूसरे फॉर्मेट में भी आप यूज कर सकते हैं। कर्सर रखे रहिए, दूसरा फॉर्मेट हम ले लेते हैं। इसमें देखिए, उसमें पहले मंथ था वो भी अल्फ़ाबेट में था, हम इसमें केवल आपका यहाँ लेते हैं, यहाँ लेते हैं पहले आपका डेट इसमें आ गया, फिर मंथ आ गया, फिर आपका ईयर का नो सेंचुरी पोर्शन यानी आपके शताब्दी पोर्शन नहीं दिखाया जाएगा। समझ में आ गया? तो इस फॉर्मेट में भी आप इनका क्रमशः यूजिंग कर सकेंगे। इसमें बहुत अब तो प्रॉब्लम नहीं लग रही है। आगे हम बढ़ते हैं, अगला ऑप्शन हम समझ लेते हैं, Object ऑप्शन। कौन सा ऑप्शन है? Object option. तो Object ऑप्शन से क्या होता है, इसमें हेडलाइन तो थोड़ा सा अलग दी गई है, इसमें आपके अलग दिए भी गए हैं। ऑप्शन है हेडलाइन या ऑफिशियल तौर पे लिखा गया है क्या चीज करता है। दिस ऑप्शन इंसर्ट, यानी इस ऑप्शन की सहायता से आप इंसर्ट कर सकते हैं in the different application in current application and insertion position, यानी कि अपने इंसर्शन पोजीशन यानी कर्सर पोजीशन पर आप कहीं किसी दूसरे एप्लीकेशन से आप लिंक कर सकते हैं, यानी कि आप जुड़ सकते हैं। देखिए कैसे जुड़ते हैं। हम चाह रहे हैं कि किसी दूसरे सॉफ्टवेयर से लिंक कर लें, तो हम इसके लिए इंसर्ट में आए और इंसर्ट में Object पर क्लिक किए। हम किससे चाहते हैं, बीट मैप इमेज से चाहते हैं या और एक्सेल के चार्ट से चाहते हैं, या जिससे चाहते हो जो आपके सिस्टम में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो उनसे आप जुड़ जुड़ जाएंगे, है ना। इसमें हम मान लीजिए बीट मैप इमेज से चाहते हैं तो सिलेक्ट करेंगे बीट मैप इमेज और ओके कर देंगे। देखिए डायरेक्ट बीट मैप इमेज यानी कि पेंट आपके सामने तत्पश्चात खुल करके आ गया होगा। हम इसमें किसी तरह का इमेज बना लेंगे और अपने ज़रूरत के हिसाब से आप उसमें कलर कर सकते हैं, जो चाहें कर सकते हैं।
किसी जगह से यूजिंग कर सकते हैं। समझ रहे हैं? जो कलर आपको शायद पसंद हो आप उसको यूज कर लेंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो आप इस हिसाब से आप इनका क्रमशः यूजिंग कर क्लोज कर देंगे, डायरेक्टली आपके सॉफ्टवेयर में आप चले जाएंगे।
यस इंसर्ट हो जाएगा।
यह देखिए आप, तो आप इसे इसकी सहायता से इनका क्रमशः यूजिंग कर सकेंगे या क्रमशः आप इसमें प्रयोग में ला सकते हैं, है ना। ये ऑप्शन था, आपके ज़रूरत के हिसाब से आप इनका यूजिंग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन हम समझें, इंसर्ट आपने समझ लिया। अगला ऑप्शन हम समझेंगे फाइल। अच्छा, कहीं दूसरे जगह की फाइल, आपका word pad sorry Microsoft Word पढ़ रहे थे आप, किसी दूसरे जगह की फाइल चाह रहे हैं, चाहे जो भी जो भी जगह की या जिस जगह की भी फाइलें होंगी, आप वहाँ की फाइलों से आप इसे इसकी सहायता से जुड़ सकते हैं। कई दूसरे जगह की फाइलें हों, आप इसे इसकी सहायता से उससे जुड़ सकते हैं, है ना। तो इसे आप इसके माध्यम से यूजिंग करेंगे। देखिए कैसे जुड़ेंगे। हम आ जाते हैं, लिखा भी है, इसको पहले हेडलाइन में पढ़ लें। करता है insert all part of a file you selected in the cursor position. अपने कर्सर पोजीशन पर आप इनका क्रमशः यूजिंग कर सकेंगे। देखिए मैं यहाँ पर कर्सर रखा हूँ और यहाँ पर मैं किसी दूसरे जगह की फाइल के पार्ट को इंसर्ट करें। देखिए ध्यान दीजिएगा, इंसर्ट मेनू के अंतर्गत टेक्स्ट में Object मिलेगा, Object पर क्लिक करिएगा और यहाँ लिखा है इन टेक्स्ट फाइल फ्रॉम, यानी टेक्स्ट फ्रॉम फाइल, किसी दूसरे फाइलों से आज इसे प्राप्त करें। देखिए ये नज़र रखें आप, जैसे किसी सॉफ्टवेयर या कोई फाइलें हों आप इसको यूज कर सकते हैं। देखते हैं, ठीक है, कि शिल्पा नाम की कोई फाइल है, इसमें क्या लिखा गया है, हम इंसर्ट कर लेते हैं। बस यही सब लिखा गया है,
ममता लिखा है।
है ना। तो इस हिसाब से आप इसका यूज कर सकते हैं। देखिए फाइल आपने समझा कि आप इंसर्ट या कहीं की फाइलों या कहीं के टेक्स्ट से कहीं से भी आप कोई टेक्स्ट चाहेंगे तो आप किसी दूसरे की फाइल से इंसर्ट कर सकते हैं, या कहीं दूसरे जगह की फाइलें आप अपने कर्सर पोजीशन पर इंसर्ट कर सकेंगे। आगे देखिए, अब अगला आप देखें, बताया जा रहा आपसे कुछ चीज़ों को और इंसर्ट करें, इक्वेशनल या इक्वेशन मैथमेटिकल संबंधित चीज़ों को कर्सर पोजीशन पर इंसर्ट करें। Insert a common mathematical equation or build up कर आपसे your own equation using the library और मैथ सिंबल, या आप यूजिंग कर सकते हैं इक्वेशनल लाइब्रेरी, मैथ आदि सिंबलों से आप इसे चाहेंगे इसे इसकी सहायता से इंसर्ट कर सकते हैं। आप प्रैक्टिकल शीट में ही आप इसको समझ सकते हैं। देखिए कर्सर आप रखे रहिए, किस तरह की चीज़ें चाहिए आप इसमें ला सकते हैं। देखिए इक्वेशनल सिंबल के अंतर्गत आपको मिलेगा, जिस तरह की चीज़ें चाहिए आप ले सकते हैं, जो भी आपको चाहिए आप इंसर्ट कर सकते हैं। देखिए ये आपके मैथमेटिकल संबंधित चीज़ें आपको मिल जाया करेंगी। ठीक है, जो भी आपको जिस तरह की चीज़ों को आवश्यकता हो आप उसे अपने ज़रूरत के हिसाब से यूज कर सकते हैं। देखिए और भी आप तमाम तरह की चीज़ों को और भी तमाम तरह के सिंबलों को आप यूज कर सकते हैं। इसमें आपको बस इंसर्ट करने की ज़रूरत है। इंसर्ट यहाँ पर आए और यहाँ लिखा है, तमाम चीज़ें आपको दी गई हैं। आप जिस तरह की चीज़ें चाहें मैथमेटिकल संबंधित या जिस तरह की चीज़ें चाहें आप यूज कर सकते हैं। बाई वाला या बटा वाला चाहिए, आप जिस तरह की चीज़ें चाहते हैं आप उस तरह के यूजिंग कर सकते हैं। नहीं पसंद है तो मिटा भी दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपको अगर ज़रूरत नहीं लग रहा है तो आप इसको रिमूव कर सकते हैं। ये देखिए आप इस तरह की चीज़ों को क्रमशः यूजिंग या अपने कर्सर पोजीशन पर आप यूजिंग कर सकते हैं। देखिए आप अपने ज़रूरत के हिसाब से अच्छी अच्छी चीज़ें या अच्छे अच्छे चीज़ों को आप मैथमेटिकल संबंधित चीज़ों को यूज करेंगे। देखिए बाई चाहिए या करड़ी चाहिए, स्क्वायर चाहिए, जो चीज़ें आपको चाहिए उस तरह की चीज़ों को इंसर्ट करेंगे। यहाँ से नहीं चाहिए आप नए सिंबल इंसर्ट ले लीजिए। देखिए इस तरह की चीज़ें चाहिए, देखिए मिल गए। यहाँ पर अंक लिखिए, जो अंक लिखना, जैसे नाइन बाई थ्री करना है, हम लिख दिए नाइन ऊपर लिख दिए, नीचे लिख दिए, थ्री लिख दिए, इस तरह से देखिए यूज हो गया।
समझ में आ गया होगा शायद आपको, ठीक है। तो इस हिसाब से आप इनका क्रमशः यूजिंग कर सकेंगे या क्रमशः प्रयोग कर सकते हैं, है ना। तो इस हिसाब से आप क्रमशः प्रयोग करेंगे या इस तरह से चीज़ों को आप यूजिंग कर सकेंगे। मैथमेटिकल के बाद सिंबल, आपको किसी तरह से सिंबल या किसी तरह के चिन्हों की ज़रूरत हो तो आप इसे इसकी सहायता से क्रमशः यूजिंग कर सकते हैं या क्रमशः प्रयोग कर सकेंगे। सिंबल यानी चिन्हों को इंसर्ट करें। कह रहा आपसे the symbols options insert a special symbols in character just like character map. जिस प्रकार से हम विंडो में कैरेक्टर मैप ऑप्शन पढ़ाए थे उसी तरह से इसमें भी आपको मिलेगा, यानी कैरेक्टर मैप की तरह से ही इसमें भी आपको सिंबल मिल जाएगा और आप अपने कर्सर पोजीशन पर इसका क्रमशः यूजिंग कर सकते हैं, है ना। या जिस तरह की चीज़ें चाहिए उस तरह से आप इसमें यूज कर सकते हैं। देखिए, है ना, ये आपके सिंबल्स मिल जाएंगे, आप सिंबल का क्रमशः यूज कर लेंगे। लिखा भी है, लिखता है कि the symbols options insert special symbol in character just like character map. जिस प्रकार से कैरेक्टर मैप होते थे उसी तरह से इसमें भी कई तरह के सिंबल या कैरेक्टर मिल जाएंगे। देखिए प्रैक्टिकल शीट में आइए, इसको हम समझते हैं कि कैसे यूज करेंगे। देखिए हम इंसर्ट में आते हैं और इंसर्ट में जो ऑप्शन मिलने वाला है सिंबल ऑप्शन मिलेगा। सिंबल से जिस तरह का सिंबल चाहिए आप यूज कर लीजिए। इसके अलावा भी चाहिए तो आप इसमें यूजिंग कर सकते हैं। ये अच्छा नहीं लग रहा है, इनके अलावा चाहिए तो मोर सिंबल पर आइएगा और मोर सिंबल पर जब क्लिक करेंगे तो बहुत सारे सिंबलों की लिस्ट आ जाएगी। आप उनमें से जो सिंबल आपको पसंद आएगा उसमें से आप उसको यूज कर सकते हैं। देखिए आप जो भी चाहिए आप उस तरह की चीज़ों को क्रमशः आप यूजिंग कर सकते हैं। देखिए ठीक है, ये चीज़ें था, मैंने आपको विंडो पढ़ाते समय कैरेक्टर मैप पढ़ाया था, उसी से रिलेटिव लगभग ये भी है। ठीक है, फिलहाल आपने आज इंसर्ट टैब पूरा का पूरा समाप्त कर लिया। अगले क्रम में हम पढ़ेंगे पेज लेआउट टैब, यानी कि अगला जो हमारा क्रम होगा अगले स्टेप में हम पेज लेआउट संबंधित या पेज से मॉडिफिकेशन या पेज पर आधारित चीज़ों पर हम कार्य करेंगे या पेज से संबंधित ही केवल कार्य कर सकते हैं।
ठीक है, फिलहाल आज के लिए इतना रहने दीजिए, अगले दिन हम आपको पढ़ाएंगे पेज लेआउट टैब। ठीक है, ध्यान दीजिएगा।